नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में। अब जैसा कि आप देख ही रहे होंगे कि रिसेंटली एक पोस्टर रिलीज़ हुआ है इंटरनेट पे, कैनेडियन बेस्ड एक फिल्म मेकर के द्वारा डॉक्यूमेंट्री फिल्म का पोस्टर है जिसका नाम है काली, और जिसको लेके बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो रही है। पूरा मीडिया इसको एक्सटेंसिवली कवर कर रहा है। इस पोस्टर के पीछे क्या स्टोरी है, क्यों ये प्रॉब्लमेटिक है, वैसे तो आप स्क्रीनशॉट देख के समझ ही गए होंगे, और इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे डिटेल में, तो बने रहिए इस वीडियो में पूरा एंड तक हमारे साथ। देखिए, सारा न्यूज़ मीडिया जितना भी ऑनलाइन है, ऑफलाइन है, टीवी डिबेट्स या इंटरनेशनल मीडिया भी अब इसको धीरे-धीरे कवर करने लग गया है कि ये डॉक्यूमेंट्री पोस्टर रिलीज़ किया गया है एक इंटरनेट पे एक या दो दिन पहले, और इसके बाद कंट्रोवर्सी जो है शुरू हो गई। इस पोस्टर में आपने देखा ही है कि माता काली को दिखाया गया है, अ, सिगरेट पीते हुए, और उनके पीछे एक फ्लैग है जिसको L G B T Q community से रिलेटेड किया जा रहा है, फ्रीडम फ्लैग जिसे बोलते हैं। तो उससे तो किसी को दिक्कत ज़्यादा नहीं हो रही, लेकिन जो इसमें एक इमेज दर्शाई गई है माता काली की, उनको स-, अ, स्मोक करते हुए दिखाया गया है, तो उसकी वजह से काफ़ी जो है बवाल क्रिएट हो गया। ऑनलाइन लोग इसको काफ़ी कंडेम्ड करने लगे। बहुत से लोगों ने डा-, जो डायरेक्टर है उनको अरेस्ट करने की मांग की और इसको बहुत ही हिंदूफोबिक बताया। कुछ लोगों ने ये भी कमेंट किए कि भई अगर आपने ऐसा ही कमेंट किसी दूसरी कम्युनिटी के लिए किया होता तो अब तक आपके ऊपर एक्शन हो चुका होता, आपके ऊपर हमला हो चुका होता, डेथ थ्रेट्स आपको मिलने शुरू हो गए होते। तो बहुत कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई। और इसके बाद क्या हुआ, पहले हम पूरा जो बेस है वो समझ लेते हैं। ये इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर है, इनका नाम है ली-, अ, leena manimekalai. इन, इनके पोस्टर रिलीज़ करने के बाद इन्होंने ट्विटर पर अपने अकाउंट पे पोस्टर रिलीज़ किया अपनी लेटेस्ट डॉक्यूमेंट्री का, और ये पोस्टर जब ट्वीट किया गया सैटरडे को, जिसमें दिखाया गया एक महिला को जो हिंदू माता, हिंदू गॉडेस, जो हिंदू देवी हैं माता काली, उनके, अ, स्वरूप में या उनके जैसा, अ, गेटअप के साथ वो स्मोक कर रही है महिला, और उसने प्राइड फ्लैग जो रिप्रेजेंट करता है एलजीबीटी कम्युनिटी को, जैसा मैंने आपको बताया, उसको होल्ड किए हुए हैं। और ये पोस्टर जैसे ही ऑनलाइन आया तो बहुत से लोगों ने इसकी डिमांड, डिमांड की अरेस्ट करने की, उनको रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट करने की, और उसके बाद हैशटैग arrest leena मनी मका, अ, मनीमेकलाई ट्रेंड होना शुरू हो गया ट्विटर पे। और इसके बाद सोशल मीडिया पे इसको देखते हुए कैनेड-, कनाडा बेस्ड जो, अ, मनीमेकलाई ने यूजर्स से, अ, अपने ये रिक्वेस्ट की कि आप love you Meena leena manimekalai tweet कीजिए instead of, uh, instead of arrest Leena. तो जो ये फिल्म है उसके बारे में इन्होंने बताया कि जो फिल्म है revolves around the events that take place one evening, जब काली माता, अ, कनाडा का जो शहर है टोरंटो, उसकी गली, मतलब गलियों में दिखाई देती हैं। और अगर आप पिक्चर देखेंगे तो डोंट, अगर आपको ये पिक्चर दिखाई दे तो आप ये हैशटैग मत लगाइए अरेस्ट वाला, अरेस्ट लीना वाला, इसकी जगह आप लव you लीना वाला जो है हैशटैग चलाइए। ये उन्होंने रिक्वेस्ट की। और ये उन्होंने तमिल में ट्वीट किया, जिसका ट्रांसलेशन हम ट्विटर पे ये देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में। और इन इसके बाद इन्होंने एक और ट्वीट किया कि I have nothing to lose, I want to be with a voice that speaks without fear of anything until it is, if the price is my life I will give it, she added in another tweet. के मतलब मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच वॉइस जो है, मतलब मैं बिना डर के जीना चाहती हूँ, मेरे पास हारने के लिए कुछ भी नहीं है और मैं जब तक जीऊँगी ऐसे ही जीऊँगी, चाहे मुझे इसके लिए अपनी जान भी देनी पड़े फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए तो मैं तैयार हूँ। और इसके बाद इन्होंने आगे ये बोला कि काली वाज फर्स्ट स्क्रीन, ये एक्चुअली ये मूवी जो है वो स्क्रीनिंग इसकी हो चुकी है during Rhythms of Canada, a week long festival है, जो एक हफ्ते का फेस्टिवल होता है मल्टीकल्चरलिज्म के ऊपर at the Aga Khan museum in Toronto last weekend. तो Manimekalai who belongs to the Maharajapuram village in Tamil Nadu से ये बिलोंग करती हैं, Virudhunagar has internationally acclaimed films Madathi and Sengadal the Dead Sea to her credit. इससे पहले ये इस, ये दो फिल्में बना चुकी हैं और इनके पुराने ट्वीट अचानक से ट्विटर पे वायरल होने शुरू हो गए, जिस जो आप देख सकते हैं इस वक्त स्क्रीन पर, जो आ, मैंने निकाले अपनी रिसर्च के दौरान ये वीडियो बनाने के लिए। एक ट्वीट इन्होंने किया 2020 में जिसमें इन्होंने लिखा Ram is not God, he is just a BJP invented electronic voting machine. उसके बाद एक दूसरा ट्वीट है जो 2014 का है कि Mark Zuckerberg is the prophet who pronounced truth is a double lie, he supersedes Rumi and Kabir, उस कबीर। उसके बाद एक 2013 का इनका ट्वीट है, Arvind Mark in a conversation yesterday asked why Allah is he and why not Allah is she, that made me think a lot. तो इससे पहले भी ये ऐसे रिलीजियस जो है ट्वीट कर चुकी हैं सब रिलीजन्स को लेके, ऐसा नहीं कि इन्होंने खाली एक ही कम्युनिटी को टारगेट किया और बाकी लोगों के लिए भी इन्होंने काफ़ी कुछ बोला, और जो बहुत ही एक गलत चीज़ है, फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर आप किसी के रिलीजन को या किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, चाहे वो किसी भी धर्म से रिलीजन से बिलोंग करते हों, किसी के भी भावनाएं हर्ट नहीं करनी चाहिए आप ऐसा बोल के कुछ भी। और उसके बाद ये देखिए 2013 का ट्वीट है, इन्होंने मोदी जी के लिए भी ट्वीट किया था कि I will surrender my passport, ration card, PAN card and my citizenship if ever Modi becomes this country's PM in my life time, I swear. तो इससे पहले भी ये ऐसा कर चुकी हैं और ये एक पोस्टर एक्चुअली एक सोची समझी जो मार्केटिंग टेक्निक होती है उसके तहत ये पोस्टर बनाया गया, जहां तक मेरा आइडिया है। क्योंकि आज आजकल के ज़माने में क्या चल रहा है ना कि अगर आपको पब्लिसिटी करनी है तो आपको बहुत सारा पैसा खर्च करना पड़ेगा, आपको मीडिया एजेंसी हायर करनी पड़ेगी, पीआर एजेंसी हायर करनी पड़ेगी, फिर आपको एड्स चलवाने पड़ेंगे, तो बहुत उसके लिए अमाउंट चाहिए होता है, पैसा खर्चा करना पड़ता है।
अब इन्होंने एक पोस्टर ऐसा बनाया, उसको ट्वीट कर दिया, इनको फ्री की पब्लिसिटी मिल गई, पूरी दुनिया जो इनको नहीं भी जानता था वो भी जान गया इस पोस्टर की वजह से, इस कंट्रोवर्सी की वजह से। पूरा मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इनको कवर कर रहा है, इनसे इंटरव्यू ले रहा है और ट्विटर पे ट्रेंड कर रहा है इनका ये पोस्टर और इनको अरेस्ट, नेगेटिव पब्लिसिटी हो रही है, लेकिन फिर भी लोगों को पता चल रहा है इनके बारे में जो अभी तक पता नहीं था। तो ये एक एक तरीके से नेगेटिव मार्केटिंग की टेक्निक होती है और आपने वो सुना ही होगा कि बदनाम हुए तो क्या हुआ, नाम तो होगा। तो ये एग्जैक्टली वही चीज़ हो रही है और इनको पता है कि इन्होंने ऐसे रिलीजन को टारगेट किया है क्योंकि कहीं पे भी आप ये नहीं पाएंगे अभी तक कि बहुत सारे जो हिंदू नेशनलिस्ट ग्रुप हैं वो वो यही डिमांड करते हैं कि आप अरेस्ट करें या इनके खिलाफ एक्शन लें। कोई भी ऐसा स्टेटमेंट जारी नहीं करता कि भाई हम अ, कोई गलत इनके खिलाफ एक्शन लेंगे, इनको हर्ट करेंगे, इनको या डेथ थ्रेट्स या रेप थ्रेट्स, ऐसा बहुत ही बहुत ही रेयर देखने को मिलता है। जैसा अभी हाल ही में आपने देखा होगा नूपुर शर्मा के केस में क्या हुआ, किस तरीके से नूपुर शर्मा को डेथ और रेप थ्रेट्स मिले। हालांकि उन्होंने जो बोला वो बहुत गलत बोला, उनको नहीं बोलना चाहिए था। उसकी जो भी पनिशमेंट कानून के अकॉर्डिंग होती है वो होनी चाहिए, बट उनको थ्रेट्स मिल रहे हैं, उनको सपोर्ट करने वालों को देखिए थ्रेट्स मिल रहे हैं। अभी जो उदयपुर में हादसा हुआ जस्ट because क्योंकि उसने एक पोस्ट डाल दी थी I support Nupur Sharma, तो उसकी वजह से उस कन्हैया लाल की हत्या हो गई, फिर एक डॉक्टर की हत्या हो गई जो अभी आप देख ही रहे होंगे न्यूज़ में आजकल केस चल रहा है। तो इस तरह का माहौल ऑलरेडी बना हुआ है और उस टाइम पे ऐसा पोस्टर रिलीज़ करना ये बहुत ही एक गलत मार्केटिंग की टेक्निक थी। इसकी जगह आप किसी और तरीके से एक अच्छा पोस्टर बना के भी आप इसको जो है फेमस कर सकते थे, लेकिन इन्होंने ये रास्ता चुना, I don't know why. उसके बाद अब बात करते हैं कि इससे पहले भी पास्ट में ऐसी कई फिल्में बन चुकी हैं जिनको लेकर कंट्रोवर्सी हो चुकी है। अनुराग बासु ने एक मूवी बनाई थी लूडो, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है हिंदू फोबिक कंटेंट होने का ब्लेम किया गया था। उसके बाद Saif Ali Khan starrer web series थी तांडव, इसमें भी ये बोला गया था कि भाई हिंदू गॉड्स को जो है एक बैड लाइट में दिखाया गया है। इसका एक सीन भी काफ़ी जो है वायरल हुआ था जिसमें स्टेज पर एक परफॉर्मेंस थिएटर ग्रुप परफॉर्म कर रहा होता है और उन्होंने अपने फेस पर भगवान शिव का ओम और क्रॉस बना रखा था, तो वो सीन था। आई मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, आप अगर नेट पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा रेफरेंस के लिए। और उसके बाद रिसेंटली जो आपने देखी होगी एक वेब सीरीज़ 2020 में आई थी, अनुष्का शर्मा ने प्रोड्यूस की थी पाताल लोक, उसमें भी काफ़ी कुछ ऐसा कंटेंट था जो कि हिंदू फोबिक दिखाया गया था और उसको भी काफ़ी पब्लिसिटी मिली थी। लोगों ने उसको बोला बॉयकॉट करो, बॉयकॉट करो, लेकिन उसके चक्कर में वो इतना ज़्यादा ट्रेंड हो गया, इतना ज़्यादा उसको पब्लिसिटी मिल गई कि वो वैसे ही सुपर हिट हो गई। शायद उसे अगर वो कंट्रोवर्सी नहीं होती तो इतना उसको सक्सेस नहीं मिलता। अब उसके बाद जो ये इनके ऊपर केस भी हो गया है, दिल्ली बेस्ड एक लॉयर है, उन्होंने मंडे को इनके ऊपर पुलिस केस जो है वो फाइल कर दिया है मनी मणिमेकलाई के ऊपर over controversial poster of your new documentary. और जो डायरेक्ट इसके बारे में जो लॉयर है उनका कहना है कि भाई डायरेक्टर ने मेरी रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट किए हैं आ, माता काली को स्मोकिंग करते हुए दिखाकर, जो हाईली ऑब्जेक्शनेबल है और किसी तरीके से भी एक्सेप्टेबल नहीं है। तो इनका नाम जिंदल है जो लॉयर हैं, इन्होंने कहा कि मैं डिमांड करता हूँ immediate registration of FIR against the independent director. और इन्होंने ये भी कहा कि such deplorable picture in context to the Hindu goddess is extremely outrageous, atrocities, atrocious and hurting the sentiments and belief of Hindu community, कि भाई इससे काफ़ी ज़्यादा हर्ट हो रही है कम हिंदू कम्युनिटी और ये बहुत ही गलत है। और ये एक तरीके से जानबूझकर किया हुआ आ, काम है और ये बहुत ही गलत मैलिशियस एक्ट्स हैं intended to outrage religious feelings of Hindu community, भावनाएं भड़काने के लिए जानबूझकर ये किया गया है। इस तरह का वीडियो और फोटो ट्विटर पर जो शेयर किया गया है इनके अकाउंट के द्वारा, which is well circulated in social media and all public platforms. और ये ऑफेंस के अंदर आता है सेक्शन 295 ए, 298, 505, 67 IT act and 334 IPC, और इसलिए penal action should be taken against the accused के भाई आईपीसी के और आईटी सेल के कानूनों के तहत इन, इनके ऊपर एक्शन होना चाहिए। The complaint filed with the cyber cell of Delhi police read. तो दिल्ली पुलिस के साथ भी एफआईआर जो है इनकी लॉन्च हो चुकी है। और उसके आगे जो लॉयर है उन्होंने ये कहा कि जो ऑब्जेक्शनेबल वीडियो क्लिप और फोटो है वो इमीडिएटली बैन कर देनी चाहिए और हटा देनी चाहिए इंटरनेट से इमीडिएट बेसिस पर। और इस बात को ध्यान में रखते हुए कि ये हिंदूज जो रिलीजन है उनको हर्ट कर रही है और ये उनके खिलाफ डिसरिस्पेक्ट को की भावना को दर्शा रही है, religious beliefs of a particular community hurt हो रहे हैं। और ये एक्चुअली जैसा कि मैंने आपको बताया, ये आप आर्टिकल देखेंगे, देखिए फर्स्ट पोस्ट का, इसमें भी ये कहा गया है a desperate attempt to grab eyeballs and stoke communal tensions. तो ऑलरेडी जो टेंशन चल रही है, पहले ही देश का माहौल ऐसा चल रहा है, हम देख रहे हैं, उसमें ये पोस्टर रिलीज करना ऐसे वक्त पर ये बहुत ही गैर जिम्मेदाराना मैं कहूँगा काम था, जो नहीं करना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, बट अब अब हो गया है तो अब इसको जो है रिवर्स नहीं कर सकते। और बिकॉज ऑफ दिस इतना आउटरीच क्रिएट हो गया इंटरनेट पे कि इनके खिलाफ दिल्ली में और यूपी में एफआईआर रजिस्टर हो चुकी है दो स्टेट्स के अंदर। यूपी पुलिस ने एफआईआर इनके ऊपर जो चार्ज की है वो criminal conspiracy offence in place of worship, deliberately hurting, जानबूझकर रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करने और जो पीस बना हुआ है जो उसको जानबूझकर ख़राब करने के के आरोप में इनके ऊपर जो है ये एफआईआर्स की गई हैं। उसके बाद the FIR was registered on Monday in state capital Lucknow Hazratganj police station में ये जो सारी कंप्लेंट्स जो है रजिस्टर्ड हुई हैं। और उसके बाद इनके ऊपर दिल्ली के अंदर भी केस दर्ज हो गया है। Delhi police also on Monday for allegedly insulting Hindu sentiments इनके ऊपर केस फाइल हो चुका है। और कनाडा के अंदर अब देखिए ये बात गवर्नमेंट के लेवल पे पहुंच गई कि जो इंडिया का हाई कमीशन है, North American country requested authorities to remove the disrespectful depiction of Hindu gods from the Toronto based Aga Khan museum.
यहाँ पर ये कहा गया। अब ये आप देखेंगे article Indian high India high commission urges Canada to remove smoking Kaali poster. ये आप देखेंगे इंडिया इन कनाडा, ये जो हाई कमीशन का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उस पर इन्होंने एक प्रेस रिलीज जो है शेयर की, जिसमें कि लिखा हुआ है वी हैव रिसीव्ड कंप्लेंट्स के भाई हमारे पास काफ़ी कंप्लेंट जो है रिसीव हुई है हिंदू कम्युनिटी की कनाडा के अंदर के भाई इस तरीके से डिस डिसरिस्पेक्टफुल जो है पोस्टर बनाया गया है हिंदू गॉड्स के ऊपर, और ये पार्ट है under the tent project at the Aga Khan museum Toronto, और हम हम our consulate general in Toronto has conveyed these concern to organisation of the event के भाई हमने अपनी जो ये कंसर्न है ये ऑर्गेनाइजेशन तक पहुंचा दी हैं, और हमने सेवरल हिंदू ग्रुप्स को भी इसके बारे में जो है इन्फॉर्म कर दिया है और अप्रोच कर दिया है कनाडा के अंदर to take act. We are also informed that several Hindu groups have approached authorities in Canada to take action के भाई काफ़ी सारे हिंदू ग्रुप्स ने कनाडा में अप्रोच किया है इस, इसके खिलाफ एक्शन लेने के लिए, और हम कनाडा कैनेडियन अथॉरिटी से रिक्वेस्ट करते हैं कि इवेंट ऑर्गेनाइजर्स वो कहें से वो कहें कि इस पोस्टर को और इस provocative material को जल्दी हटा लें। चार जुलाई को जो है प्रेस स्टेटमेंट रिलीज हुई। तो आई होप आपको सारा मामला क्लियर हो गया होगा। आपने ऑलरेडी वैसे काफ़ी सारी वीडियोस देख ली होंगी, बट ये एक अपडेट वीडियो थी रेगुलर, क्योंकि इस चैनल पे मैं कोशिश करता हूँ कि आपके लिए अच्छी से अच्छी अपडेटेड वीडियो बना बना सकें Current Affairs के भाई अपने देश में या बाहर कहाँ क्या चल रहा है world लेवल पर world लेवल पर। तो इसी के बारे में एक छोटा सा प्रयास था। आई होप आपको ये सारा क्लियर हो गया होगा कि भाई ये कंट्रोवर्सी क्या थी और क्या मूवी है, क्यों किया गया, और अब आगे इस इनके ऊपर क्या एक्शन हो रहा है, किन धाराओं में इनके ऊपर केस दर्ज हो रहा है, और फ्रीडम ऑफ स्पीच का किस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, ये भी आप समझ ही गए होंगे, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके इस बारे में क्या ख्याल है कि क्या फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर इस तरीके से किसी के रिलीजन को मॉक करना, किसी भी रिलीजन को, चाहे वो कोई भी रिलीजन हो, उसको उसके बारे में ऐसे अपशब्द बोलना या उसका मजाक उड़ाना क्या फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर सही है? आप क्या सोचते हैं इस बारे में? आप कमेंट सेक्शन में अपनी थॉट ज़रूर बताइएगा। अगर कोई सुझाव हो हमारे चैनल के लिए या वीडियोस के लिए, या आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर ज़रूर दबाइएगा प्लीज़। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी आपके लिए और अच्छी वीडियोस बनाने की। तो जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक और नए Current Affairs की वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।